मैं हूं मनोज और आप देख रहे हैं MSROCK fantasy cricket YouTube channel को। अभी जिस मुकाबले के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं वो खेला जाएगा यहाँ से एडिलेड स्ट्राइकर वर्सेस यहाँ से मेलबर्न रेनेगेड्स के बीच में मुकाबला खेला जाएगा। मैच नंबर थ्री है, इसके बारे में फुल स्टेट्स इन्फॉर्मेशन, उसके साथ में ग्राउंड के बारे में और प्लेयरों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं, आज देरी नहीं करने वाले, वीडियो छोटी सी रहेगी लेकिन इन्फॉर्मेशन आपको सारी कलेक्ट करके दी जाएगी। उससे पहले एक ही आपके लिए सजेशन रहेगी, अगर आप टेलीग्राम के अंदर नहीं जुड़े हैं तो जो भी मैच मैं अगर वीडियो के थ्रू कवर नहीं कर पाता, जैसे कल मैच की वीडियो नहीं बना पाया, तो उसकी अपडेट आपको टेलीग्राम के अंदर मिल जाती है। तो लिंक आपको टॉप कमेंट डिस्क्रिप्शन अबाउट के अंदर मिल जाएगी। जैसे आना, आना चाहो आ जाओ, टेलीग्राम के अंदर आपका welcome है। सबसे पहले गाइस जो ये मुकाबला खेला जाएगा ये खेला जाएगा डोकलैंड स्टेडियम मेलबर्न के अंदर ये मुकाबला खेला जाएगा। सबसे पहले पिच रिपोर्ट की अगर यहाँ से बात करूँ तो जनरली देखिए एक्सीलेंट, मतलब ये पिच है बैटिंग के लिए बहुत ही बढ़िया सजेस्ट की जा रही है। लेकिन अगर स्टार्ट के मैचेज की अगर यहाँ से बात करें तो स्टार्ट के मैचेज में आपको फ्रेश विकेट देखने को मिलेगी, तो वहाँ पे यहाँ पे बल्लेबाजों को फेवर, उसके साथ में फास्ट गेंदबाजों को भी थोड़ी मदद मिलेगी। लेकिन आगे आगे जैसे गेम बढ़ता जाएगा उसके साथ में आपको गेंदबाज जो है स्पिनर का भी रोल यहाँ पे देखने को मिल सकता है। उसके साथ में गाइस यहाँ पे कुछ मुकाबले भी खेले गए, तीन मुकाबले उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले। सबसे पहले मैच नंबर 45 यहाँ पे खेला गया था, तो यहाँ पे देखिए विकेट यहाँ से 11 विकेट गए थे, फास्टर ने 7 विकेट निकाली थी, 4 स्पिनर ने निकाली थी। उसके बाद में नीचे आते हैं, उसके बाद में गाइज एक और मुकाबला यहाँ पे खेला गया था, यहाँ पे भी देखिए 16 विकेट गई थी और स्कोर भी देखिए आप दोनों टीमों में यहाँ से स्कोर देखिए, चेजिंग भी यहाँ से मैं कहूँगा ठीक ठाक हो रही है और उसके साथ में स्कोर भी आप देखिए 150 आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल रहा है। यहाँ पे भी 150 के प्लस एवरेज स्कोर आपको देखने को मिल रहा है और फर्स्ट इनिंग के अंदर थोड़ा सा एडवांटेज आपको बल्लेबाजी का भी थोड़ा दिख रहा है। वही गेंदबाजी से फास्टर को स्टार्ट में मदद मिली है, लेकिन उसके बाद में स्पिनर गेम में आए हैं, मतलब ये लेट हुआ है कि लेट स्पिनर गेम आए हैं, लेकिन स्टार्ट के अगर देखेंगे तो आप फास्टर को ज़्यादा मदद मिलेगी। और अगर ऑल ओवर यहाँ से बात करें तो विकेट फोर्टी टू गई है और सताईस यहाँ से फास्टर को मिली है, चौदह विकेट यहाँ से स्पिनर को मिली है और एक विकेट रन आउट हुए हैं। उसके बाद में गाइस इन दोनों टीमों के बीच में आपस में मुकाबले खेले गए हेड टू हेड मुकाबले, तो उनके बारे में हम एक बार डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ से शो हो रहा है कि इन्होंने टोटल ऑल ओवर ये है, ये है आपके सामने शो हो रहा है, ये एडिलेड स्ट्राइकर का है, ये है मेलबर्न रेनेगेड्स का है। तो यहाँ पे देखिए पांच मुकाबले मेलबर्न रेनेगेड्स ने जीते, नौ मुकाबले एडिलेड स्ट्राइकर ने जीते और दोनों टीमें अभी अगर बात करें पीछे एडिलेड स्ट्राइकर बहुत ही मजबूत टीम थी, लेकिन रिसेंटली अगर बात करूँ दोनों टीमों में आपको मेन बल्लेबाज नहीं, मैंने मेन प्लेयर जो है बैट्समैन बैटिंग में ऑप्शन में नहीं दिखाई देंगे। उसके साथ में गेंदबाजी से भी थोड़ा बहुत यहाँ से इन दोनों टीमों की गेंदबाजी अभी भी ठीक है, बढ़िया है, लेकिन यहाँ पे बल्लेबाजी में थोड़े से नए प्लेयर ऐड हुए हैं, यूथ मैं कहूँगा यंग प्लेयर हैं, लेकिन वो भी टैलेंटेड प्लेयर हैं, तो यहाँ पे देखकर चलिएगा। उसके साथ में ऐसे बात करेंगे, देखिए पांच मुकाबले यहाँ से रिगार्डन ने जीते हैं, नौ मुकाबले यहाँ से एडिलेड स्ट्राइकर ने जीते हैं। एवरेज स्कोर आप देख सकते हैं वन फिफ्टी के पास में एवरेज स्कोर देखने को मिल रहा है वो, और अगर मैक्सिमम ऐसे बात करें तो 180 प्लस 170 ठीक ठाक बराबर सा एवरेज देखने को मिल रहा है और मिनिमम भी कम सा बराबर सा देखने को मिल रहा है। अगर यहाँ से ऑल ओवर यहाँ से बात करेंगे तो देखिए रिगार्डर्स जब जब सेकंड बल्लेबाजी कर रही है वो जीत रही है, उन्होंने एक भी मुकाबला नहीं जीता एडिलेड स्ट्राइकर के सामने अभी अगर बात करें अभी तक पिछले रिकॉर्ड में। लेकिन अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है एडिलेड स्ट्राइकर तो वहां पे विन कर रही है एडिलेड स्ट्राइकर, तो चेजिंग में बढ़िया है मेलबर्न रेनेगेड्स। और यहाँ से अगर फर्स्ट बल्लेबाजी में अगर यहाँ से जीत रही है तो batting first, sorry batting first में यहाँ से एडिलेड स्ट्राइकर बढ़िया है और बैटिंग सेकंड के अंदर यहाँ से मेलबर्न रिगार्डर्स बढ़िया है। उसके बाद में गाइस इन दोनों टीमों के बीच में हेड टू हेड भी आपको ऑल ओवर भी दिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले इनके बीच में जो मुकाबले खेले गए वो एक बार आपको जरूर देखना चाहिए। तो देखिए यहाँ से सबसे पहले ऐसे स्कोर किया था, यहाँ से स्ट्राइकर्स ने स्कोर किया था, रिगार्डन ने मैं कहूँ आराम से विन कर लिया था, छः विकेट से विन किया था। टॉप स्कोरर की अगर बात करें मोहम्मद नबी ने लास्ट मैच के अंदर इनके इनके जो अपोजिट मुकाबला खेला गया था वर्सेज वो इकहत्तर रन किए थे। एलेक्स कैरी जो अभी अवेलेबल नहीं है उन्होंने फोर्टी टू मुका स्कोर किया था और पी हैजुक्यू ने भी थ्री विकेट निकाले थे, रशीद खान ने दो विकेट निकाले, ये अवेलेबल है और जे प्रिस्टेड ने भी दो विकेट निकाले थे, ये अवेलेबल, लेकिन ये पी होगिस अभी अवेलेबल है नहीं। उसके बाद सेकंड मैच की अगर ऐसे बात करें तो स्ट्राइकर्स ने एक सौ इकहत्तर रन किए थे और रिगार्डर्स एक सौ दस के ऊपर ऑल आउट हो गए थे। स्ट्राइकर ने साठ रन से मुकाबला जीत लिया था। टॉप स्कोरर की ऐसे बात करें जैक वेदरलैंड थे जिन्होंने 51 स्कोर किया था और आर गिब्सन से 43 है, ये दोनों स्क्वाड के अंदर अभी अवेलेबल है। और पीटर शेडले, वेस एगर, जैसे डी ब्रिग्स और जैसे केन रिचर्डसन। डी ब्रिग्स का अभी कंफर्म नहीं है लेकिन केन रिचर्डसन अभी अवेलेबल है। तो ये सारे प्लेयर अवेलेबल है जिन्होंने दो तीन विकेट निकाले थे और उसके साथ में स्कोर भी अच्छा खासा किया था। वही उसके बाद में गाइज अगर ये दोनों टीमों के बीच में हेड टू हेड अगर देखना चाहे तो हाईएस्ट स्कोरर कौन थे, जैक वेदरलैंड थे जिन्होंने अच्छा खासा मैं कहूँ स्कोर किया था, नौ मैच के अंदर दो सौ सतहत्तर रन किए थे, तीस की एवरेज देखने को मिल रही है और थ्री फिफ्टी भी लगाई थी। और फिर उसके बाद में ट्रेविस हेड का नाम आता है जो अभी देखने की जरूरत नहीं क्योंकि वो अभी ऑस्ट्रेलिया की मैं कहूँ ऐसी सीरीज के अंदर खेल रहे हैं। उसके बाद में जोनाथन वेल्स का नाम आता है, ये भी एक बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, वेल टैलेंटेड प्लेयर है और कंटिन्यूसली स्कोर करके दे रहे हैं और आठ मैच के अंदर एक सौ सत्तर रन किए थे, एक फिफ्टी भी लगाई थी और तीस की एवरेज इनको देखने को मिल रही है। मार्क हैरिस है, ये भी ठीक ठाक प्लेयर है लेकिन ये भी अवेलेबल नहीं है। एलेक्स कैरी भी अवेलेबल नहीं है, मोहम्मद नबी अवेलेबल है, मैथ्यू शॉर्ट अवेलेबल है और आरन फिंच की अभी इंजरी न्यूज आ रही है, अगर ये अवेलेबल रहते हैं तो इनका भी पिक कर सकते हैं। मैथ्यू शॉर्ट भी इन्होंने 160 प्लस जैसे मैं कहूँगा बहुत ही ज़बरदस्त एक सीजन के अंदर ज़बरदस्त चले थे। अभी रिसेंट अगर फॉर्म की बात करें तो वो तो ठीक ठाक है लेकिन लास्ट सीजन के अंदर इतना ज़्यादा अच्छा खासा प्रदर्शन नहीं आया था। वहीं आरन फिंच का भी लास्ट सीजन के अंदर इतना ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं था। उसके बाद में अगर मोस्ट विकेट के अंदर ऐसे बात करें तो केन रिचर्डसन का नाम आ रहा है, दस दस मैच के अंदर सोलह विकेट निकाले थे, रशीद खान ने तेरह विकेट निकाले थे, पीटर शेडले ने दस विकेट निकाली थी, कैमरन बॉयस ने छह विकेट निकाली थी। वहीं उसके बाद में ट्रेविस हेड का जैसे अभी खेलने वाले हैं तो उनके ऊपर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। वेस एगर ने पांच मैच के अंदर छह विकेट निकाली थी। तो अभी गाइस बात करेंगे हम सबसे पहले मेलबर्न रिगार्डर्स की जो प्लेइंग इलेवन उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको फुल स्क्वाड आपके सामने दिखा रहा हूँ, या आपके सामने हर प्लेयर फुल स्क्वाड है, अगर आपको जैसी देखनी है वैसे देख सकते हो। जिस भी प्लेयर का स्क्वाड देखना है वो यहाँ से देख सकते हो कि कौन से प्लेयर का लेफ्ट हैंड बैट्समैन है या राइट हैंड बैट्समैन है। देखिए जो सहन जैसे बात करूँ अगर जो हैजलवुड यहाँ से होलैंड है तो ये लेग लेग स्पिन बॉलर है, यहाँ से लेफ्ट आर्म है, मतलब एक या एक प्रकार से ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, इनको लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बोलते हैं। उसके बाद में अगर आप और भी प्लेयरों के बारे में अगर देखना चाहे तो देख सकते हैं। सबसे पहले मैं मेलबर्न रिगार्डर्स की डायरेक्टली ऐसे बात करूंगा प्लेइंग इलेवन जो रह सकती है। तो सबसे पहले आपको नाम श्योर आरोन फिंच, अभी इनके न्यू यहाँ से बात करूँगा, अगर इंजरी की न्यूज़ अभी चल रही है, अगर आज फिटनेस फिटनेस टेस्ट जो है उसके अंदर अगर ये कंप्लीट ठीक हो जाते हैं तो ये अवेलेबल रहेंगे, अदरवाइज यहाँ से ये मिस करने वाले हैं। देखिए अब ये फुली अगर आप नीचे का बीच का अगर यहाँ से स्क्वाड इनका देखेंगे, यहाँ पे आपको जो ऑर्डर दिखाई दे रहा है वहाँ पे आपको लगभग युवा प्लेयर दिखाई देंगे। सबसे पहले मैकेंजी हार्वे, थोड़ा इनको एक्सपीरियंस प्लेयर है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है। उसके बाद में यहाँ से बात करेंगे सैम हार्पर है जो विकेट कीपर सेक्शन को संभालेंगे और राइट हैंड बैट्समैन। उसके बाद में जैक फ्रेशर मैक्यू है जो राइट हैंड बैट्समैन है, जिम सेपर है। देखिए सैम हार्पर है, मैकेंजिया है और अगर मार्क आरोन फिंच खेलते हैं तो वो भी ज़बरदस्त प्लेयर है। उसके बाद में जेम्स शियापर है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है। मोहम्मद नबी जो कि गेंदबाजी प्लस बैटिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। Will Sutherland अगर खेलते हैं तो टीम ऐसे गेंदबाजी प्लस अभी प्रैक्टिस मैच के अंदर ये गेंदबाजी प्लस बैटिंग दोनों कर रहे हैं। अगर बैटिंग में ऊपर आ जाते हैं तो वहाँ पे भी कमाल का प्रदर्शन करके दे सकते हैं और स्कोर बहुत ही ज़बरदस्त करके देते हैं, बड़ी हाइट के बड़े बड़े छक्के भी लगाते हैं। जेम पैटरसन का भी वही सेम रोल रहेगा, अगर बल्लेबाजी आते हैं तो बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट करते हैं, लेकिन राइट आर्म फास्ट मीडियम गेंदबाज है। उसके बाद में राइट आर्म फास्ट है। उसके बाद में के रिचर्ड के बाद करें राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है। उसके बाद में कैमरन बॉयज है जो लेग स्पिन को संभालेंगे और वही उनके साथ में देने वाले हैं जहीर खान चाइनामैन गेंदबाज है जो कि स्पिन अटैक को संभालने वाले हैं। री टोपले ऐसे डेप्थ के अंदर के रिचर्ड के साथ में गेंदबाजी करा सकते हैं डेप्थ के अंदर। मेलबर्न स्टार्स मेलबर्न रिगार्ड्स के आपके वन बाय वन प्लेयर का फुली टी ट्वेंटी स्टैट्स है, जिस भी प्लेयर का आपको देखना है, जब सबसे पहले अगर आप देखना चाहिए, देखिए नए प्लेयरों के बारे में अगर आपको देखना चाहेंगे तो यहाँ से सैम हार्पर का देखना चाहेंगे तो 47 मैच के अंदर उन्होंने 90 81 रन स्कोर किया है, बाईस के एवरेज देखने को मिल रही है, सिक्स उन्होंने फिफ्टी लगाई। उसके बाद में आप देखना चाहेंगे मैकेंजी हार्वे का देखना चाहेंगे, उनका लास्ट सीजन मैं कहूँगा इतना ठीक ठीक ठाक एक एवरेज स्कोर बल्लेबाजी करते हैं, ये नहीं कि एक बड़ी हिट ज़्यादा आते ही लगा देते, हार्ड हिटर बैट्समैन नहीं, लेकिन कंटिन्यूसली खेलते हैं, ठीक ठाक बल्लेबाजी कर लेते हैं। मोहम्मद नबी, Will Sutherland, John Marlowe, जिस भी प्लेयर का आपको देखना है यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद में केन रिचर्ड, जेम पैटरसन का अगर देखेंगे तो जेम पैटरसन ने यहाँ से उनचास मैच के अंदर यहाँ से एक सौ छह रन स्कोर किए और अट्ठावन विकेट भी निकाले, तो ठीक ठाक उन्होंने भी गेंदबाजी की हुई है। उसके बाद में गाइस हम बात करेंगे एडिलेड स्ट्राइकर की, तो फुल स्क्वाड आपके सामने है, जिस भी प्लेयर का आपको देखना है। देखिए आपको लेफ्ट हैंड बैट्समैन देखना है या राइट हैंड बैट्समैन, जो भी प्लेयर है, जैसे जैक वेदरलैंड है, क्या लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, तो आपको देख लेना चाहिए कि क्या रोल रहने वाला है इस मैच के अंदर, लेफ्ट हैंड है या राइट आर्म ब्रेक है, सब कुछ आपको ऐसे जरूर देखना चाहिए। अब मैं डायरेक्टली ऐसे बात करूंगा जो प्ले इनके प्लेइंग लेवल रह सकती है उसके अंदर आपको बताने वाला हूँ लेफ्ट हैंड बैट्समैन या राइट हैंड बैट्समैन है। तो इन्होंने तेरह प्लेयरों की स्क्वाड निकाली, आपके सामने शो हो रही है, फुल स्क्वाड है, मैं हर प्लेयर के बारे में बताने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको जो मैंने स्टार लगाए हैं वो आपके लिए मेन प्लेयर लेना है, जोना जोना वेल्स। जोना वेल्स एक जोनाथन वेल्स है, इनका फुल नाम अगर बात करूँ तो जोनाथन वेल्स एक मैं कहूँगा कंसिस्टेंटली प्लेयर है, अगर बल्लेबाजी आती तो आपको ठीक ठाक बल्लेबाजी करके दे सकते हैं और ऐसा प्लेयर आपकी टीम में मैं कहूँगा होना भी चाहिए और ग्रैंड लीग की बहुत ही बढ़िया चॉइस हो सकती है। उसके साथ में डैनियल ड्रू, लोग बहुत कम जानते हैं, ये ज़बरदस्त प्लेयर है और मैं कहूँगा अभी कंसिस्टेंट अगर कंटिन्यूसली अगर बात करूँ तो बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी करके आ रहे हैं।
तो इनको भी आप ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग की आपकी चॉइस बढ़िया रहेगी। तो सबसे पहले आपको नाम शो हो रहा है यहाँ से, सबसे पहले जो आपको इनकी एडिलेड स्ट्राइकर की प्लेइंग दिखाई देगी, जैक जैक वेदरलैंड है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, उसके साथ में हैरी निकलसन, हैरी निकलसन को थोड़ा नीचे भेजा जा सकता है, मैथ जैसे मैट शॉर्ट को ऊपर भेजा जा सकता है, मैथ्यू शॉर्ट को ऊपर भेजा जा सकता है और वो गेंदबाजी भी करा लेते हैं, राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज है। उसके बाद में डैनियल ड्रू है जो लेफ्ट राइट हैंड बैट्समैन, उसके बाद में जोनाथन वेल्स है राइट हैंड बैट्समैन है, इसके बाद में यहाँ से रेयान गिब्स हैं राइट हैंड बैट्समैन है, जी गोर्टन है left hand batsman left arm fast गेंदबाज है। उसके बाद में रशीद खान है राइट राइट हैंड बैट्समैन, उसके साथ में लेग स्पिन भी गेंदबाजी कराते हैं और मेन गेंदबाजी का सेक्शन जो रहता है रशीद खान के हाथ में संभाल के रखा जाता है। अगर देखिए अगर पिच पे भी स्विंग यहाँ से नहीं मिल रही है ना स्पिनर को मदद, तो ये वो बंदा है जो कि विकेट निकालने की क्षमता रखता है, गेंदबाजी इतनी बढ़िया कराता है। उसके बाद में डैनियल वोरेल है जो राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है, पीटर शिडले है राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, वेस एगर है राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है। उसके बाद में मुझे जो लग रहा है कि इनके बेंच के ऊपर जो प्लेयर रहने वाले हैं टॉम जैसे थॉमस कैली रहने वाले हैं जो राइट आर्म राइट हैंड बैट्समैन, उसके साथ में लियाम स्कॉट है जो राइट हैंड बैट्समैन, उसके साथ में राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी। एक चीज़ देखिए दोनों टीमों में मैंने क्या दिखाया आपको, ऊपर तो युवा प्लेयर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन नीचे अगर आप देखेंगे एक्सपीरियंस प्लेयर पीटर शेडले है, वेस एगर है, जो भी वेस एगर को थोड़ा इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस मैं नहीं कहूँगा है, इंटरनेशनल इतना ज़्यादा नहीं कहूँगा, लेकिन पीटर शेडले को है, रशीद खान को, जी गोर्टन के पास में जो अवेलेबल अभी प्लेयर हुए हैं लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, उसके साथ में गेंदबाजी plus batting left hand left arm fast गेंदबाज है, दो दोनों चीज़ों से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और बढ़िया प्लेयर है। अगर मौका मिला तो बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकते हो, एक डिफरेंशियल पिक के तौर के ऊपर आप इनको रख सकते हैं। अभी गाइज आपके सामने एडिलेड स्ट्राइकर के फुल स्टैट्स है, हर प्लेयर का स्टैट्स आपके सामने टी ट्वेंटी है, जो भी आप देखना चाहें, जिस भी प्लेयर का देखना है। सबसे पहले मैं आपको जो नए प्लेयर हैं जो कि आप जानना चाहेंगे, सबसे पहले डेनी ड्रू का जरूर एक बार देखना चाहेंगे। तो आठ मैच के अंदर उन्होंने जैसे एक सौ यहाँ से यहाँ से बात करेंगे, इन्होंने स्कोर किए, जो रिसेंट स्कोर आपको देखने को मिलेगी, इतना ज़्यादा इनका इंटरनेशनल या टी ट्वेंटी इतना ज़्यादा आपको रिकॉर्ड नहीं देखने को मिलेगा। तो इनके स्कोर अगर आप बात करेंगे तो आठ आठ, एक सौ चौबीस रन भी टी ट्वेंटी के अंदर करके आ रहे हैं, अट्ठारह, बीस, इकसठ टी ट्वेंटी के अंदर ये रिकॉर्ड है, मतलब one twenty four last match के अंदर ही लगा के रन नाबाद खेल रहे थे। तो आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक के तौर के ऊपर इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि डिफरेंशियल पिक आपके लिए हो सकते हैं। उसके बाद में ऐसे बात करेंगे हम, उसके बाद में गाइज आप यहाँ से देख सकते हैं हैरी, यहाँ से हैरी निकलसन निल्सन का भी देख सकते हैं, बारह मैच के अंदर एक सौ चौंतीस रन उन्होंने भी किए हैं नौ इनिंग के अंदर और उन्नीस की एवरेज देखने को मिल रही है, फिफ्टी नहीं लगाई है। जैक वेदरलैंड का एक बार देखना चाहेंगे, थोड़ा एक्सपीरियंस ज़्यादा है और वहीं उनके साथ में जोनाथन वेल्स का देखना चाहेंगे, एक सौ छः मैच खेले हुए हैं, उसके साथ में दो हज़ार प्लस स्कोर किया और बारह फिफ्टी लगाई हुई, बढ़िया प्लेयर है। रियान अगर गिब्सन की यहाँ से बात करेंगे तो दो सौ इकतीस रन उन्होंने भी किए हुए हैं। और फिर उसके बाद में थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ से मैथ्यू शॉर्ट का देखेंगे, सैंतीस मैच के अंदर चार सौ अट्ठावन रन किए हैं, चौदह की एवरेज देखने को मिलेगी, इतने ज़्यादा एवरेज नहीं मिलेगी। गेंदबाजी से इस, मैं कहूँगा इससे अगर इस सीजन मुझे लग रहा है कि मैथ्यू शॉर्ट को ज़्यादा मौका मिल सकता है गेंदबाजी से भी, उसके साथ में बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट तो टॉप ऑर्डर के अंदर आकर कर ही रहे हैं। उसके बाद में रशीद नीचे अगर गेंदबाजी में आ जाते हैं तो Rashid Khan, Peter Siddle top wicket taker में दिखाई देंगे। उसके बाद हैरी कॉनवे है, उसके बाद में फवाद अहमद, ये ये बंदा अगर खेलता है ना तो स्पिन अटैक को बहुत महारत है, ज़बरदस्त विकेट निकाल लेता है। डेढ़ सौ मैच के अंदर एक सौ पचपन विकेट निकाली हुई है। मैं कहूँगा ज़बरदस्त विकेट है, रशीद खान के साथ में ये कंट्रीब्यूट कर सकते हैं अगर खेलते हैं तो। अब गाइस फाइनली यहाँ से हम पहुँच चुके हैं फुली। अगर हमने डाटा जो भी कलेक्ट किया, जो भी हमने देखे प्लेयर की कौन सा यहाँ से मैं कहूँगा नया जो उभर कर सितारा आ सकता है, ऐसे प्लेयर हमने देखे हैं ऊपर। तो सारे स्टेट्स देखने के बाद में हम डिस्कस करने वाले हैं अब जो बाई सेल की पिक और मल्टी बैगर प्रीमियम मल्टी बैगर के बारे में डिस्कस करने वाले। तो गाइज उससे पहले अगर आपने TELIGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया तो यही रिक्वेस्ट रहेगी, TELIGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लेना यार, जो भी अपडेट वगैरह मिलती है वो ही आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहले जो मेरी बाइक की पिक के अंदर रहने वाली है, तो बाइक की पिक के अंदर मेरे रहने वाली है मैकेंजी हार्वे को मैंने रखा है, जेम पैटर्न्स को रखा है, इनको अभी ड्रॉप कर सकते हो। अगर ये खेलते हैं तो इनको ट्राई करना, अदरवाइज मत ट्राई करना। उसके बाद री टॉपले है, मैथ्यू शॉर्ट है, हैरी निकलसन निल्सन है। देखिए जेम पैटरसन को अभी ट्राई भी कर सकते हो, क्योंकि बाई की यहाँ पे Exchange22 एक ऐसी एप्लीकेशन जहाँ पे अगर आपको मान लीजिए अगर नहीं भी खेलता है तो पैसे आपको रिटर्न मिल जाएंगे, ये नहीं ड्रीम इलेवन के अंदर सीधा चला जाएगा, नहीं आपको पैसे वापस रिटर्न मिल जाएंगे। तो आप यहाँ से जेम पैटर्न्स को अभी खेल यहाँ से बाई करके चल सकते हैं। उसके बाद में री टॉपले को रखा है, मैथ्यू शॉर्ट को रखा है, हैरी निकलसन को मैंने अभी के लिए अपनी पिक्स के अंदर रखा हुआ है। उस, उसके बाद में गाइज मैंने ऐसे अभी सेल की पिक के अंदर कोई प्लेयर नहीं रखा हुआ है। वो आपको पता है कि मैं हर बार जब भी सेल की पिक उठाता हूं तो यहाँ पे इतनी ज़्यादा रिस्की सेल की पिक नहीं है, वो ज़्यादा रेट भी नहीं है, तो यहाँ पे मैं सेल की पिक लास्ट टाइम में देख लूँगा, अगर कोई ठीक ठाक मुझे लगे तो मैं आपको उठा कर दे दूंगा। अभी के लिए मैं बाई की पिक के अंदर जा रहा हूँ। तो अभी मैं देखिए मल्टी बैगर की पिक के अंदर सबसे पहले मेरा शेप पोर्शन के अंदर नाम शो और आपको रशीद खान है, आरोन फिंच है, सैम हार्पर, ये तीन प्लेयर आपको शो दिखाई दे रहे हैं। अगर शोर है, अगर आरोन फिंच नहीं निकलते तो इनको हटा के फिर हम किसी और प्लेयर को उठा लेंगे। उसके बाद में आ जाते हैं मीडियम सेक्शन के अंदर, तो मोहम्मद नबी, केन रिचर्डसन, री टोपले हैं। इन तीनों प्लेयरों को मैंने पिक किया है, मोहम्मद नबी, केन रिचर्डसन, जिनको मैंने स्टार लगाया हुआ है ना, आग की तरह एक स्टार लगाया हुआ है, ये आपके लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं, इनको आप जरूर ट्राई कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूंगा ऐसे मैथ्यू शॉर्ट है, इनको भी थोड़ा आप स्टार प्लेयर के तौर के ऊपर भी मानकर चल सकते हैं। उसके बाद में री टोपले है जो डेप्थ के अंदर गेंदबाजी करेंगे, उस कंडीशन में मैंने इनको पिक किया हुआ है। होपफुली बल्लेबाजी से तो कंट्रीब्यूशन कम उम्मीद है, लेकिन गेंदबाजी से अगर लास्ट के अंदर विकेट निकाल जाते हैं तो हमारे लिए मेन इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं, क्योंकि दोनों टीमों के अंदर युवातर गेंदबाज जो यहाँ से बैट्समैन है वो युवा है, तो अगर एन एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा नहीं है तो यहाँ से विकेट निकालने की क्षमता ज़्यादा रखते हैं। उसके बाद में जोनाथन वेल्स है, मैथ्यू शॉर्ट है, पीटर शिडले को अभी के लिए मैंने ड्रॉप किया हुआ है, बाद में मैं पिक कर सकता हूँ। तो फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम के अंदर मिल जाएगी। होपफुली जितना हो सकेगा मैं पीटर शिडले को ऐड करके ही चलने की कोशिश करूँगा। तो अभी जोनाथन वेल्स, मैथ्यू शॉर्ट को आप ट्राई कर सकते हो, ये मेरी डिफरेंशियल पिक के तौर के ऊपर रहने वाले हैं। उसके बाद में गाइस देखिए जो ये फाइनल जो प्रीमियम मल्टीबैगर के बारे में हम बात करते हैं तो उससे पहले यही बोलूँगा, टेलीग्राम के लिंक यार डिस्क्रिप्शन में अबाउट के अंदर टॉप कमेंट के अंदर है, जैसे आना चाहो आ जाओ, welcome है आपको, अपडेट आपको वहीं पे मिलने वाली। तो देखिए प्रीमियम मल्टीबैगर के अंदर जो मेरी फर्स्ट पिक रहने वाली है, स्टार पिक मान के चलिएगा सैम हार्पर। एरोन फिंच खेलते तो मैं इनको ट्राई करने वाला हूँ, अदरवाइज इनकी बजाय फिर शाम सैम हार्पर ही मेरी वन मोस्ट पिक रहने वाले, मस्ट पिक रहने वाली ही, इन्हीं को मैं ट्राई करने वाला, फिर किसी और प्लेयर को आपको सजेस्ट नहीं करने वाला हूँ। अगर एरोन फिंच खेलते हैं तो फिर उनको ट्राई करना।
या आपके पास जैक वेदरलैंड का भी ऑप्शन उनको ट्राई कर सकते हो। मैं ओनली आरएम फिच या सैम हार्पर में से ही ट्राई करने वाला हूँ। तो गाइज अगर वीडियो पसंद आई या मेरे पिक्स जो पसंद आ रही है, जो हम कंटिन्यूसली अच्छे खासे प्रदर्शन कर रहे हैं उनके बेस के ऊपर अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, उसके साथ में टेलीग्राम मस्ट इंपॉर्टेंट है, आ जाना है। Thank you so much guys, keep supporting.